Hello everyone and welcome to law channel of Adda 247। AILET का पेपर बहुत ज़्यादा एक मिस्टीरियस पेपर बनता जा रहा है ओवर द इयर्स। अगर आप देखें उस पेपर की प्रेडिक्टेबिलिटी और किस तरीके के क्वेश्चंस उसमें आएंगे, क्या उसका पैटर्न रहेगा, वो काफ़ी हद तक एक डायनेमिक पेपर माना जाता है। और इसीलिए ऐसा भी कहते हैं कि एक बार को आप क्लैट का पेपर निकाल लें, लेकिन AILET का पेपर निकालना थोड़ा सा टफ हो जाता है काफ़ी सारे बच्चों के लिए। लेकिन आज के सेशन में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या चीज़ें आप पढ़ें, क्या चीज़ें आप उनकी तैयारी करें जिससे आप ये पेपर को क्लियर कर पाएँ। तो इसलिए मेरे साथ आप एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। नाम है आशीष गर्ग, स्वागत करता हूं आपका इस सेशन में जहां पर हम बात करने वाले हैं कि भाई syllabus क्या होने वाला है ailet 2025 का। तो इसके लिए आइए शुरुआत करते हैं। नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, के मनाचो, का सकाय और जय हिंद जय भारत के साथ। ये सेशन अगर आपने एंड तक देख लिया तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपका वो ग्राउंड क्या है जहां पर आपको फाइट करनी है बाकी कंटेस्टेंट्स के साथ। तो आइए चलते हैं और शुरुआत करते हैं कि इस एग्ज़ाम में होता क्या है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको ये पता हो कि एग्ज़ाम ये है क्या, क्या आता है इसके अंदर, क्या सेक्शन है। तो वो चीज़ जब आपको अगर पता चल जाती है तो आप इसको आराम से कर पाएंगे। तो अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ कि आपका जो टेस्ट पैटर्न है उस पैटर्न में आपके पास आते हैं तीन सेक्शंस। पहला सेक्शन आपके पास जो आता है वो है इंग्लिश का, और इस इंग्लिश के सेक्शन में आपके पास आते हैं टोटल 50 क्वेश्चन। उसके बाद आपके पास आता है सेक्शन नंबर 2, जिसमें आपके पास आती है लॉजिकल रीजनिंग। क्या आता है जी? लॉजिकल रीजनिंग आता है। इसमें क्या आता है अभी सब बताऊंगा। यहाँ पर आते हैं आपके पास 70 क्वेश्चन। और फिर आपके पास आता है सेक्शन 3। इस सेक्शन 3 में आपके पास आते हैं general knowledge and current affairs के क्वेश्चंस। ये आपके पास यहाँ पर आ जाते हैं, जो कि आपको पिछले एक साल का करंट अफेयर्स ये पढ़ना पड़ता है। टोटल आते हैं 30 क्वेश्चन और ये आपके सामने बन जाते हैं 150 क्वेश्चन। 150 क्वेश्चन आपको करने होते हैं, 2 आवर्स का टाइम होता है आपके पास जो आपको करना है। तो ये आपका पूरा का पूरा टेस्ट स्ट्रक्चर है जो आपको पता होना चाहिए as far as know your exam. अब जब आपको ये पता चल गया कि इसमें कौन-कौन से सेक्शन आते हैं, क्या आता है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि भाई इंग्लिश में क्या पूछा जाता है, आपसे लॉजिकल रीजनिंग में क्या पूछा जाता है, आपसे जनरल नॉलेज करंट अफेयर्स में क्या पूछा जाता है, पता है कि नहीं। तो इसमें आइए हम चलते हैं, जानते हैं कि इसका पेपर ailet 2025 का syllabus क्या होने वाला है। तो अगर आप ailet 2025 की बात करते हैं तो मैं यहाँ पर आपको लेके जाना चाहूँगा इधर, और आप देखेंगे कि law, all India law entrance test जो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, इसमें आपको देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पर आपके पेपर में तीन सेक्शन होते हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पर लिखे हुए हैं, एक सौ बीस मिनट का टाइम है। थ्री सेक्शन में इंग्लिश लैंग्वेज आपसे पूछी जाती है। इंग्लिश लैंग्वेज में आपसे मेजरली रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पूछा जाता है, लेकिन यहाँ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में आपसे ग्रामर, आपसे पार्ट्स ऑफ स्पीच, आपसे फिगर ऑफ स्पीच, ये सारी चीज़ें भी वो पूछ सकते हैं। वोकैबुलरी तो पूछेंगे ही, और नॉर्मल जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस होते हैं वो तो आपसे वो पूछेंगे ही। उनके अलावा ये बेसिक चीज़ें ऑफ ग्रामर भी वो पूछ सकते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स भी वो आपसे यहाँ पर पूछ सकते हैं, एनालॉजी के क्वेश्चन भी वो इसी में आपसे डाल के पूछ सकते हैं। तो बेसिकली ब्रॉडली सारी की सारी चीज़ें आपसे वो इंग्लिश की, चाहे वो सिनोनिम्स एंटोनिम्स हो, एनालॉजीज हो, फिल इन द ब्लैंक्स हो, ग्रामर के क्वेश्चंस हो या फिगर ऑफ स्पीच हो, ये सब पूछ सकते हैं, लेकिन वाया अ पैसेज, ठीक है। उसके बाद आता है आपके पास current affairs and general knowledge. तीस क्वेश्चन होते हैं तीस मार्क्स के। पिछले एक साल का अगर आपने पढ़ लिया, वन लाइनर टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, उतना अगर आपने पढ़ लिया तो आपको यहाँ से फ़ायदा इसका मिल सकता है। उसके बाद आता है लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग में आपके पास सत्तर क्वेश्चन आते हैं, लीगल प्रिंसिपल्स के क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं, ठीक है, लेकिन एक फुल फ्लेजेड ऐसी कोई नॉलेज होना अबाउट लीगल, ऐसा उन्होंने लिखा है कि नहीं होगा, but the examination will not require any kind of legal knowledge और टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो आपके पास एनालिटिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस, ब्लड रिलेशंस के क्वेश्चंस, जो अलग अलग चीज़ें आप हम उसमें पढ़ते हैं, सीटिंग अरेंजमेंट्स एंड ऑल, वैसे करके आपके पास लॉजिकल रीजनिंग और एनालिटिकल रीजनिंग के कॉम्बिनेशन क्वेश्चन, वर्बल लॉजिक के क्वेश्चन आपके पास यहाँ पर आ सकते हैं। तो इस वजह से आपको ये बस थोड़ा सा ध्यान इसके पेपर पे देना है कि आपके पास दो घंटे हैं, एक सौ बीस मिनट है और क्वेश्चन हैं वन फिफ्टी। तो इसलिए अगर कोई मेजर चेंज इस साल नहीं होता है, क्योंकि अभी सिर्फ डेट आई है, कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन या every the form is not out, अगर कुछ ऐसा भारी भरकम चेंज उन्होंने इस साल नहीं किया तो आपका पैटर्न दो हज़ार पच्चीस में भी यही रहने वाला है और यही उसका syllabus भी रहने वाला है। अब जब आपके पास इसका syllabus आ चुका है और आपको पता है, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर और बताना चाहूँगा कि यहाँ पर आपके पास ailet 2023 का B A L L B honours का क्वेश्चन पेपर है। इसको डाउनलोड करो, डाउनलोड करके चेक करो कि किस तरीके का पेपर आया था, so that you get to know about the actual questions also. उसके अलावा आप जब यहाँ पर जाएंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है प्रैक्टिस, और वो प्रैक्टिस कहाँ से मिलती है आपको? मॉक टेस्ट सीरीज से। मॉक्स दीजिए, जितने ज़्यादा मॉक्स आप दे सकते हैं AILET के, उसको दीजिए, so that you get to know about that what can be the probable structure of the paper and क्या syllabus उसका हो सकता है। और फिर अगर आपको उसकी प्रिपरेशन करनी है तो हमारे सारे महापैक्स पे आपको मिल रही है डबल वैलिडिटी, जहां पर आपको मिल रहा है अस्सी परसेंट का डिस्काउंट, और अगर आप हमारी ऐप पे जाएंगे तो वहां पर आपको वन परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा, तो वो जाके आप ले सकते हैं। और उसके अलावा आपको पता है कि सावन का महीना चल रहा है और सावन के इस महीने में सावन की शिवरात्रि होने वाली है, जो कि है दो तारीख को। तो आज से ये हम आपको दे रहे हैं भोले बाबा का एक बहुत बड़ा आशीर्वाद, जहां पे आपको flat 80% discount plus double validity सारे के सारे लॉ के महापैक्स पे मिल रही है। तो आपको करना है क्या, आपको जाना है ऐप पे जाएंगे तो पाँच सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा मिल जाएंगे। आपको करना है क्या, कोड लगाना है वाई सेवन वन थ्री और जुड़ जाना है मेरे साथ, क्योंकि भोले बाबा तो सबके हैं और सब पे आशीर्वाद बना के रखते हैं। तो जय भोलेनाथ। और इसके साथ हम लोग जाएंगे कि जहाँ पर आप अपने महापैक को लेना चाहते हैं तो यहाँ आप जाएंगे, ये रहा आपका लॉ का महापैक, जहाँ पर आपको मिल रहा है सारे के सारे फाइव ईयर एंट्रेंस एग्जामिनेशन जितने भी हमारे देश में उनकी तैयारी करने का मौका, चाहे वो क्लैट हो, AILET हो, जेएमआई हो, Christ University, Symbiosis, I M Rohtak, Aligarh Muslim University, Panjab University, C U T, U G, इन सब की तैयारी आपको कराएगा एक प्लेटफॉर्म, वो है अड्डा 24/7। तो ये महापैक अगर आपको लेना है तो आप जाके इसको ले सकते हैं। इसकी आपके पास डिफरेंट वैलिडिटीज़ हैं, तो आप ये ट्वेल्व मंथ्स की वैलिडिटी वाला ले सकते हैं, क्योंकि आप अभी क्लास ट्वेल्थ में हैं, और जो लोग क्लास इलेवेंथ में हैं वो लोग यहाँ से ट्वेंटी फोर मंथ्स या फिर इलेवन प्लस इलेवन मंथ का वैलिडिटी ले सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ जाएंगे, यहाँ जाके आप कोड लगाएंगे। कोड लगाने के लिए आप लगाएंगे Y Y seven one three और इसको कर देंगे अप्लाई। तो ये आपको मिल जाएगा फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ में पूरे एक साल के लिए सारे आपको फाइव ईयर एंट्रेंस प्रोग्राम्स की तैयारी करने का एक सुनहरा मौका। तो आपको करना है क्या, आपको जाके बस ये याद रखना है कि आपके सामने ये है कोड वाई सेवन वन थ्री, और आपको कोई भी मेंटोरशिप चाहिए, कुछ भी चाहिए तो आप डायरेक्टली मुझे इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं और इस पे मेल कर सकते हैं, राइट। तो इस पे आप मुझे मेल करिएगा, कॉल करिएगा और जुड़े रहिएगा मेरे साथ कहाँ पे, अड्डा 24/7 पे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जुड़े रहना है और ये नंबर है जहाँ पर आपको गाइडेंस मिलेगी, फॉर्म फिलिंग के बारे में आपको मिलेगा हर एक मेंटोरशिप, और आपको मिलेगा फॉर्म भरने का या बैच लेने का हर एक सटीक तरीका और सबसे अच्छा और सच्चा बात। तो ये नंबर डायरेक्टली है मेरा, आप आके बात कर सकते हैं। ऑलराइट, तो ये था syllabus. लग जाओ फटाफट से, clat का फॉर्म आ चुका है, भर दिया होगा आपने। अब AILET की वेट करते हैं और उसके लिए तैयारी शुरू करते हैं अड्डा 24/7 के साथ। All the best.